देखो, महराज में जो कल की घटना हुई चत्रबती सिवा जी महराज की प्रतेमा जिस तरह से His Рचार के वजह से चोकि हे सरकार केंद्र की हो या राज्य की सरकार हो यह भ्रषटा चार के सिवा इनको कुछ आता नहीं और ये भ्रष्टाचार के वज़े से महराश की दैवत चत्रवती सिवाजे महराश का भी आपमान आवमान विचारों का आवमान करने में ये लोग कदापी पिछे नहीं रहें किलके घटना महाराश के लिए महाराश की जंता के लिए दुर्दे घटना है और यह सरकार को अब को ही माप नहीं करेंगा ऐस्रकार निए ही कुर्ची छोड़ के भागना चीए नोग इनको फॉर्ची से कीचकर इनको सत्ता के बाहर करें सब लोग थे किसा आदार पर इन लोग ने रोगुए ने किया अगर वह contractor जितना जवाबदर है उतना ही यह जवाबदर है क्योंकि इनको प्रष्टाचर से पैसा इन लोगों नहीं लिया है तो यह जिस तरह से वो जो प्रतिमा गिरी उसके फोटोस बाहर आए सिवाज महराज का सर अलग उनके हाथ अलग पैर अलग इसका मतलब यह है कि यह लोग सिवाज महराज विचारों को हमेशा इन लोगों ने पानित किया पेशवाई के जमाने में भी आज यो पेशवाई विचार की जो सरकार राज्य मेर्देश में हैं वोही सरकार आज भी छत्रपति सिवाजी महराज का उमान कर रहा है कर रही है यही उसमें स्पस्ट होती है